आगे बढ़ते हैं। भारत में बनी पहली engine less train trial run के लिए तैयार है। T eighteen नाम की ये ट्रेन शताब्दी की जगह लेगी और तकनीक के मामले में Train eighteen railway के लिए एक नई उड़ान साबित होने वाली है। और पूरी तरह भारत में बनी इस ट्रेन की खासियत बता रहे हैं हमारे सहयोगी समीर दीक्षित।
हम मौजूद हैं ट्रेन सेट अठारह के चेयर कार कोच में। हर उस पहलू पर ध्यान रखा गया है जो आपको ट्रेन सेट अठारह में यात्रा के दौरान आपके अनुभव को बेहतर बनाए। शुरुआत करते हैं यात्री सुविधाओं से। सबसे पहले जैसा कि लुक आप देख रहे हैं, एक नया लुक है, इसमें एक नया कलर कॉम्बिनेशन है, साथ ही जो चेयर इसमें दी गई है वो भी काफ़ी आरामदायक है। अगर आप देखें तो आप काफ़ी कंफर्टेबली इस चेयर में बैठ सकते हैं और चूंकि नया कलर कॉम्बिनेशन है तो ये एक फ्रेश फील आपको देता है। आपके सामान रखने के लिए जो ये पीछे रैक दी गई है, ये एक नया डिज़ाइन अडॉप्ट किया है, उसको शामिल किया है। कुछ एयरप्लेन की तर्ज पर है जैसे हवाई जहाज़ में होता है। साथ ही वाटर बॉटल रखने के लिए एक नया डिज़ाइन, एक नया कंसेप्ट इसको शामिल किया गया है ताकि आप आसानी से अपना वाटर बॉटल रख सकें। और जब आप एक कोच से दूसरे कोच की तरफ मूव कर रहे हैं तो इस तरीके के जो हैंडल दिए गए हैं ये आपको आगे बढ़ने में आसानी देते हैं और काफ़ी सुरक्षित तरीके से आप कोच के भीतर एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट कर सकते हैं। अगर आप बीच में हैं तो आप ये देखें कि ये जो टेबल दी गई है ये एक फोल्डेबल टेबल है जिसमें आप अपनी सहूलियत के मुताबिक इनको अनफोल्ड करके, इसको खोल करके अपना भोजन अगर आप करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। सुरक्षा के लिहाज से अगर आप देखें तो ये एक सी सी टी वी कैमरा, इस तरीके के सी सी टी वी कैमरे पूरे कोच में मौजूद हैं जिनका रियल टाइम मॉनिटरिंग पर देखा जाएगा कि कहीं कोई ऐसी गतिविधि तो नहीं हो रही जो कि सही नहीं है और फिर उसमें एक्शन लिया जा सके। इमरजेंसी स्टॉप बटन है, अगर यात्री को कुछ गड़बड़ी लगती है या उसको कुछ इमरजेंसी है तो आप यहाँ पर इस इमरजेंसी बटन के जरिए अपनी संदेश, अपना इमरजेंसी होने की सूचना ड्राइवर तक पहुंचा सकते हैं। इन सब के साथ में एल सी डी कोच के एंड पर दोनों तरफ एल सी डी दी गई है। इस एल सी डी के जरिए हर बारीक जानकारी, यानी कि ट्रेन की स्पीड हो गई, आने वाला स्टेशन हो गया, इस तरीके की जानकारी आप एल सी डी के जरिए बेहद स्पष्ट और साफ अक्षरों में देख सकेंगे। यहाँ पर ये आप छोटा सा ये जो स्क्रीन आप देख रहे हैं, यहाँ पर लगातार इस तरीके की जानकारी भी आपको दी जाएगी कि आने वाला स्टेशन कौन सा है, भारतीय रेलवे की किस ट्रेन में आप सफर कर रहे हैं, वगैरह वगैरह। और इसी के साथ ये जो आप टॉयलेट इंडिकेटर यहाँ देख रहे हैं, ये आपको ये बताएगा कि टॉयलेट उस वक्त ऑक्यूपाइड यानी कि वहां पर कोई है या फिर वो इस्तेमाल करने लायक है। ट्रेन सेट अठारह में यात्री सुविधाओं के लिहाज से तमाम उन पहलुओं को शामिल किया गया है जो पहली बार आजमाए जा रहे हैं और यात्री सुविधाओं में इजाफा करेंगे। मसलन अगर आप एक कोच से दूसरे कोच में दाखिल होना चाहते हैं तो ये ऑटोमेटिक दरवाजे ये सेंसर के जरिए खुल सकेंगे और ये अपने आप बंद हो जाएंगे।
अब वो दिन गए जब आपको दरवाज़ा अपनी ताकत से खींचना या बंद करना पड़ता था, और जब आप एक कोच से दूसरी कोच की तरफ जाते हैं तो ये शानदार एस्थेटिक आपको अच्छा तो लगेगा ही, लेकिन ये उतने ही कंफर्टेबल भी हैं, यानी कि बीच में कोई रुकावट नहीं। और ये जो वेस्टिब्यूल है, टेक्निकल टर्म में अगर हम बात करें तो इसको एक पिलर नुमा स्ट्रक्चर से इसको ढक दिया गया है और कोई भी ऐसा डिज़ाइन नहीं है जो आपको कोई चोट या खरोच पहुंचाए। यात्री सुविधाओं के लिहाज से एक अतिरिक्त फीचर है, ये है पैसेंजर इमरजेंसी सिस्टम, यानी कि किसी भी आपातकालीन स्थिति में आप उसकी जानकारी ड्राइवर तक दे सकते हैं, वो भी सिर्फ एक बटन को दबा करके। ये शाही अंदाज और नया लुक ये ट्रेन सेट अठारह का है। हम मौजूद हैं एग्जीक्यूटिव क्लास में और एग्जीक्यूटिव क्लास का ये नया लुक आप देख रहे हैं ट्रेन सेट अठारह का। सबसे पहले बात करते हैं इसके चेयर्स की। खासियत यह है कि ये लग्जरियस, बेहद आरामदायक चेयर स्पेन से मंगाई गई हैं, क्योंकि यूरोपियन पैरामीटर्स को भी पूरा किया गया है। विदेश से मंगाई गई ये चेयर बेहद ख़ास है, आरामदायक है और नया कलर कॉम्बिनेशन जो है आपको एक नया फील, एक फ्रेश फील देते हैं। लेकिन बहुत कुछ और भी है। सबसे पहले जो हैंडल बार है एयरपोर्ट की तर्ज पे काफ़ी कन्वीनियंटली है, काफ़ी आसानी से आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। और इस सब के साथ में अगर आप देखें तो यहाँ पर ठीक आपकी चेयर के पास में मोबाइल चार्जिंग पॉइंट भी दिया गया है, यानी कि ये उठना वहाँ पर और बार बार जाकर के मोबाइल चार्ज करना, वो तमाम दिक्कतों को इस तरीके के नए डिज़ाइन के साथ में दूर करने की कोशिश की गई है। अब चेयर आगे पीछे करने की भी सुविधा आपको मिलेगी ट्रेन सेट अठारह में। ये स्टील बटन जो आप देख रहे हैं इसको आप, मैंने पुश किया और मैंने अपनी चेयर आगे कर ली। रिक्लाइन करके मैं अपना सफ़र कर सकता हूँ। इसी बटन को पुश करके मैं वापस कंफर्टेबल पोजीशन पे आ सकता हूँ। एक और नया डिज़ाइन, नया कंसेप्ट, एक नया फीचर यात्री सुविधा के लिहाज से दिया गया है कि ये चेयर तीन सौ साठ डिग्री में रोटेट हो सकती है, घूम सकती है। इस चेयर के ठीक नीचे ये एक पुश बटन दी गई है और जब आप इसको प्रेस करते हैं तो आप अपनी चेयर को तीन सौ साठ डिग्री में घुमा सकते हैं। ये देखिए, आप अगर यात्रा कर रहे हैं तो आपने ये चेयर घुमा ली और अगर आप अपने साथी के साथ में हैं तो आप दोनों लोग बेहद आराम से बैठकर बाहर का नज़ारा देखते हुए, खूबसूरत वादियों का या फिर रेल यात्रा का अनुभव लेते हुए इस नए और आरामदायक सीट के जरिए आप ट्रैवल कर सकते हैं। कुल मिलाकर के तमाम यात्री सुविधाओं से लैस ट्रेन सेट अठारह और रेलवे का दम है, रेलवे का मानना है कि एक गेम चेंजर साबित होगा। मुसाफिरों को भी उम्मीद है कि ट्रेन सेट अठारह में यात्रा का अनुभव काफ़ी बेहतर और सुखद होगा।
और रेलवे को T eighteen train से काफी उम्मीद है। Zee Business Exclusive बातचीत में इंटीग्रेटेड कोच फैक्ट्री के जनरल मैनेजर सुधांशु मणि ने कहा कि ये ट्रेन देश में रेलवे की तस्वीर बदल देगी।
हर फील्ड में ये हमारी एग्जिस्टिंग ट्रेन से आगे है। ऑपरेटिंग इसलिए कि ये पूरी एक ट्रेन है, इसमें कोई लोकोमोटिव नहीं है, पूरी एक जगह मेंटेन होगी। एनर्जी एफिशिएंसी पे आइए तो ये एक अट्ठारह कोच की शताब्दी और दो लोको उसमें लगाए जाएं, इतनी बड़ी ट्रेन की जगह ये सोलह कोच की ट्रेन अकेले काम करेगी, क्योंकि इसका सारा इक्विपमेंट, लाइटिंग का, ए सी का, ट्रेन को खींचने का, सब इसी ट्रेन के नीचे है, ऊपर कुछ भी नहीं है और किसी लोकोमोटिव की जरूरत नहीं है। और ये काम ज़्यादा एफिशिएंटली होगा और पर पैसेंजर एनर्जी कंजम्पशन में बहुत गिरावट आएगी। ये ट्रेन का दरवाज़ा तभी खुलेगा जब ट्रेन ज़ीरो स्पीड पे होगी। तो जो रिस्क रहता है एक कि लोग कभी कभी गिर के इंजरी हो जाती है, वो सब इसमें नहीं है।